जारखण के चुनावी समर में जल्द ही दिगज भी मोचा संभालेंगे एंडी और इंडिया गडवंधन के आला नेताओं का चुनावी दोराय शुरू हो रहा है प्रधान मंत्री नरेंग्रमोधी चाइबासा से एंडिये के पक्ष में चुनावी शंक नात करेंगे एंडिये प्रत्याश्य के पक्ष में प्रधान मंत्री तीन मई को दो पहर तीन बजे शाइबासा में चुनावी सभा को सम्भोधित करेंगे साथ ही सीम्भूम सीट की एंडिये प्रत्याश्य की गीता कोड़ा के पक्ष में मतदान करने की अपील करेंगे हाल ही में गीता कोड़ा कॉंग्रेस शोर कर भाजपा में शामिल हुई थी भाजपा में उन्हें सीम्हुम सीड से प्रत्याशी बनाया है चार माई को प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी जार्खन में दो चुनावी सभाओ को संबोधित करेंगे पहली जन सभा पलामु में सुबह 9 बज़े होगी यहां से भाजपा ने सांसथ वीदी राम को फिर से प्रत्याशी बनाया है वहीं दूसरी जन सभा लोहर दगा के सिसाई में दो बाहर सारह 12 बज़े होगी लोहर्दगा सीट से बहाजपा ने राजवे सभा सांसत समीर उयाओं को प्रत्याशी बनाया है जारखन में चौथे चरण में चार सीटों पर 13 मई को मतदान होना है इसमें सीम्भूम, खूटी, लोहर्दगा, पलामू की सीट शामिल है बहाजपा प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के कारेक्रम को लेकर तैयारियों में जूटी हुई है वहीं इंडियागरवंधन ने भी अपने आला नेताओं की चुनावी सभाव को लेकर तैयारी शुरू कर दी है कॉंग्रेस के राश्वरे नेता राहूल कांधी मई के पहले सब्ता में जुहार्खड पहुँच रहा है वह जुहार्खड के पहले चुरूर्ण के लोगसभा चुनाव के लिए सभा करेंगे वह लोहर्दगा और खूटी सीमा में सभा को सम्भोधित करेंगे इस सभा में दोनों की लोगसभा के समर्थकों को जुटाने की कोशिश होगी प्रदेश नेर्तरत्वे इसके लिए जगा चिन्हित कर रहा है बस्या के पास चुनावी सभा कराई जा सकती है पाटी रेता प्रियांका कांथी के चुनावी दोरे की तैयारी भी चल रही है पाटी के राश्ट्रे धक्ष मलीकार जुन खरगे और रणदीबु सूर्जे वाला भी ज़ारखन पहुचेंगे